आपके सामने पेशे देसी प्रोटीन शेक की रस्पी यानि सत्तू के सर्बत की रस्पी ऐसी ही टेस्टी हेल्दी इम्मिनुटी बूस्टर रस्पी बनाने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें वेलकम फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आप सबका स्वागत है गीत की रस्पी में आज मैं बनाने जा रही हूँ ऐसा देसी प्रोटीन शेक जो की बनाना भी बहुत आसान है और बहुत ही इजी एविलेबल चीजों से बनेगा और यह जो महंगे महंगे प्रोटीन शेक आते हैं कि यहां उसका सप्प्लीमेंट भी आप गह सकता है कि बहुत ही आसानी से बन सकता है मैं बनाने जा रही हूं सत्तू का सर्बत जीसब ऑनाने के लिए मैंने लिए हैं चने का सत्तू एक कप इसमें डालेंगे एक मिडियम चौप की हवा प्याज है कि अगर आप्याज नहीं खाते हैं तो इसके भी कर सकते हैं दो चॉपकी हुई हरी मिर्च एक टीस्पून भूना जीरा नमक स्वादा नुसर साथ में हम इसमें एड़ करेंगे एक नीबू करस अब हम इसमें एड़ करेंगे दो ग्लास पानी गर्मियों में बन रहा है तो ठंडा पाई और अगर आप ठंड में बना रहा है तो नौर्मल पानी दो ग्लास पानी डालके गर्मियों में बना रही है तो इसमें मैंने चिल्ल वाटर का योज किया है और इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे किसी भी विस्कर की मदद से विस्कर नहीं हूँ तो चम्मच की हल्प से जो भी आपके पास अविदेवनों इसे अच्छे से चला लेंगे दोस्तों यह प्रोटीन का भरपूर श्रोथ है सुबह का बहुत ही हल्दी नाश्ता यह पेट के लिए भी बहुत फायदेमंद है गर्मियों में पेट को ठंडा रखता है और साथ ही साथ कब जिसे भी छुटकरा दिलाता है बच्चे भूले यह जवान किसी के लिए भी यह हल्दी राइट है हमारा सत्तू का सर्वत एकदम रेड़ी हो गया है अब हम इसे सर्व कर लेंगे तो फ्रेंड्स तयार है हमारा टेस्टी हेल्दी सत्तू का सर्वत या देशी प्रोटीन शेक जिसे पीना स्वास्थ के लिए बहुत फायदेमंद है अगर आपको रिसकी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें शेर करें बेल आइकन दबाए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तके लिए बाई बाई